जिलाबार असोसियेशन के आवहान पर वकीलों ने कामकाच बंद रखा सभी अधिवक्ता नियाएक प्रक्रिया से दूर रहे बुदवार को जवलपुर जिलाबार असोसियेशन ने कामबंद हर्ताल का एलान कर दिया दरसल पार्टन एडीजे कोट बने के बाद पार्टन सम् सम्दित जो भी केस है और उसकी सुनवाई चल रही है वह केस अभी पार्टन एडीजे कोट में इस्थानानंतरित ना किया जाए जिलाबार असोसियेशन किस मांग को दरकिनार कर दिया गया और पार्टन सम्दित सभी केस पार्टन एडीजे कोट में इस्थानानंतरित कर द जाएगा जिला वार के बदात्रिकारी उन्हें का लेक बैटर की थी जिसमें दो दिसंबर को जो पार्टन में नई कोट खुली एडिजे की उस मान में जो जो दिक्षिन के केस थे ख्लेम केस किमला केस ट्राइले अपीले वोग पूरी की पूरी पार्टन बेज़ दी गही है करें ऊद्रेंट नोटिफिक्षिन जा रहे ही हाई कोटने हैं हम लोग जो केस परिंडिंग वाइं में पार्टन जो यह ही रखे वह नहीं है वो फाईलें जा प्रॉट रन की जाय लेकिन बिदीकारी लोग है जैसने लोग और इसको नहीं मान रहे हैं कि जिते भी केसे पार पूरी पहां पेज़ देंगे इसी बात को लेकर आज जिलाबार के समस्त अधिवक्ताओं ने आज कोड का बहिशकार किया गया है और यदि इन्हों नहीं मांगी तो अनिशित कारी नटालता हो जा सकते हैं और यदि ये बात नहीं मानी जाती है जो मुकदमें चले गया हैं वापस नहीं जाते हैं तो आठ तरीक का जो नैशनल लोगदालत हो रही है उसका हम पुरे बखीर भाइशकार करेंगे नहीं कार से विरत हैं क्योंकि हमारे जो अधिवक्ताओं की मांगती पांटन एडीजे कोट जब से अभी बना है और पांटन एडीजे कोट बनने के बाद सिविल और किर्मिनल के मुकदमी भेज दिये गए बिना बार को कॉन्फिडेंस में लिए फिर इसके बाद एमबी सी के परकरण भी कल सुनने में आए कि सारे के सारे केसिस भेजे जा रहे ऐसी इस्तिति में जो की नए मामले के लिए तैयार है कि वहां नए मामले फाइल करें इन पुराने मामले कैसे इस्थान अंद्रित किये जा सकते हैं इतनी आवबश्ताएं हो जाएंगी पार्टन कोट जागर के वकील कैसे पहरी भी करेंगी तो हम लोगी जो मुख मांग यही थी कि पार्टन जो डीजे कोट हैं वहां पर अपना वो वर्क करें लेकिन यहां जो जवलपुर में जो केस हैं वो यथावत यही रहे मुख मांग यही है इसी कारण जल अदिवक्ता संग नेक भूझ थी इसक्रण सकत्ससरा जगा है कि भी ताब नेकcan दिएषяжक पार्टन जो जो और अजल जो आगा है यही तो हमना यही है घंच पाहिर लिसां झांना है